मैं विजय मानकर साहब से, सुरेश माने साहब से, सलमान सुलेमान साहब से, उनकी पूरी टीम से, उनके साथ में जो लोग जुड़े हैं उनसे, हमारे बिहार के साथी हैं जो उनसे, उन सभी से, और इसके साथ साथ आ, मैं माननीय बहन जी से, चंद्रशेखर से, akhilesh yadav जी से और जितने भी हमारे साथी हैं उन सभी से मेरा निवेदन है, चाहे वो जिग्नेश मेवानी हो चाहे और साथी हो, बहुतों के नाम याद नहीं आ रहे पर आपको भी नाम याद आते हैं। आपके ये ये ओपन इनविटेशन है, सबको आना है, कहीं किसी के लिए कोई बंदिश नहीं है। बंदिश सिर्फ उनके लिए है जो अंबेडकर विचारधारा को नहीं मानते हैं। बड़ी खलबली कुछ साथियों में है कि ऐसा सब क्यों किया जा रहा है। धीरे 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 खलबली मचनी जरूरी है साथियों। इन सब में खलबली उस दौरान भी बहुत जबरदस्त थी, बहुत गालियां भी दी गई अंधभक्तों द्वारा, लेकिन मैं जानता हूं कि ये चूहे हैं, ये घर में इसी पे कर सकते हैं, बाकी इनके बस की कुछ है नहीं। सो मेरा कहने का मतलब यह है कि हर साथी को मेरी तरफ से निमंत्रण है और सभी साथियों से मैं निवेदन करूंगा कि देखिए हमारे अपने कोई मतभेद हो सकते हैं, हमारी विचारधारा थोड़ी बहुत अलग हो सकती है, लेकिन साथियों जो हमारे लिए जरूरी है, समस्याएं, समाज की समस्याओं को दूर करना, समाज को एक बेहतर भविष्य देना, बेहतर कल देना, समाज की शिक्षा की स्थिति को सुधारना, समाज के रोजगार की स्थिति को सुधारना, समाज को एक सुरक्षा देना, ये हमारे लिए बहुत जरूरी है। और साथियों ये आप देख ही रहे हैं, मुझे कहने की जरूरत नहीं है, करना हम ही को पड़ेगा, कोई दूसरा करने वाला आएगा नहीं साथियों। अगर कोई करने वाला होता तो लगातार करने देता, लेकिन समाज का केवल जो इस्तेमाल किया गया है, दबे कुचले समाज का, मुस्लिम समाज का, क्रिश्चियन समाज, इन सबका अगर इस्तेमाल किया गया है तो केवल वोट के लिए इस्तेमाल किया गया है और कुछ नहीं, केवल वोट के लिए इस्तेमाल किया गया है, इनके लिए गया है तो आखिर हम ही को करना पड़ेगा। हमारा समाज है, हमारे भाई हैं, हमारे लोग हैं। और पहले कि मैं अपनी बात आगे बढ़ूं, मैं आज क्योंकि रमजान का पवित्र महीना आज से शुरू हुआ है और एक महीने तक चलेगा, आज से एक महीने तक लगातार हमारा रमजान का जो महीना है, हमारे जो भाई हैं वो लगातार अपने इस उत्सव को मनाएंगे। हाँ, ये परिस्थिति है कि ये घर में ही रह के हमें मनाना पड़ेगा इस बार, परिस्थिति ऐसी है उससे बाहर नहीं जा सकते हैं, लेकिन मेरी तरफ से मेरे सभी मुस्लिम भाइयों को, पूरी दुनिया के मुस्लिम भाइयों को मेरी तरफ से इस रमजान के मुबारक महीने की बहुत बहुत बधाइयां, बहुत बहुत मुबारकबाद, बहुत बहुत सभी के लिए बहुत बहुत मुबारकबाद, दिली मुबारकबाद। आपका ये जो महीना है, आपका ये जो उत्सव है, बहुत तरीके से बीते, बहुत खुशी से बीते, सब ठीक ठाक बीते, किसी को कोई दिक्कत ना हो और सब लोग, हम सब खुशी खुशी रहें। इन सब के साथ साथियों, अब मैं इसके बाद एक बात और मैं कहना चाहता हूं। मैंने उस दिन एक डेट दी थी सत्रह मई की, थोड़ा सा मैं क्षमा चाहता हूं, मैं भूल गया था कि मुझे नहीं मालूम था कि रमजान का महीना शुरू हो रहा है, मेरे ध्यान से निकल गई थी बात। सो वो जो है सत्रह मई की बात अब नहीं होगी, वो सात मई किसी साथी को लगा है कि सात मई, वो कह रहे हैं कि वो बात नहीं होगी, सात मई की नहीं। अब ये सात जून को, सात जून को हम लोग ये मीटिंग करेंगे, क्योंकि 25 तारीख तक, 25 मई तक, 26 की 25 या 26 तारीख की ईद है। सो ईद के बाद क्योंकि हमारे मुस्लिम समाज की बड़ी संख्या में जो हमारे साथी हैं वो भी उसमें शामिल हो सकेंगे, तो हम 7 जून को ये प्रोग्राम करने की कोशिश करेंगे। और मैंने पहले ही जैसे आपसे निवेदन किया, फिर आपसे निवेदन करूंगा साथियों कि हमारे अपने वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, लेकिन हमारी सबकी जो इच्छा है वो समाज के लिए काम करने की है, समाज को बेहतर बनाने की है, समाज को बेहतर भविष्य प्रदान करने की है। इसलिए मेरी आपसे निवेदन है साथियों कि सब लोग उन सारी चीजों को छोड़ के हम सब लोग साथ में आए, इकट्ठे चलेंगे तो निश्चित रूप से जीत पाएंगे। और साथियों अगर हम बिखरे रहे, इकट्ठे नहीं रहे, तो आप समझ रहे हैं वही ढाके तीन पांच, चाहे मैं हूं या आप हैं या कोई भी है, सफलता बहुत मुश्किल हो जाएगी किसी को मिलना। हमारे लिए बहुत जरूरी है कि लोग हम पे विश्वास करें, तो पहले हम सब भी इकट्ठे हों। एक मेरे साथी हैं विकास यादव जी, उन्होंने पिछली बार ये कहा था कि आपका समाजवाद बहुत सीमित लोगों तक ही सीमित है, बहुत चुने हुए लोगों तक है। विकास जी शायद ये आप हमें समझ नहीं पाए, ऐसा कुछ नहीं है। हमारा समाजवाद, वैसे तो समाजवाद की जो बात कर रहे हैं हम झूठे समाजवाद की बात नहीं करते, हम तो संविधान की बात करते हैं। और संविधान में हमारा समानता का अधिकार, इसकी कोई सीमा नहीं है, कहीं कुछ मतलब लोगों तक सीमित नहीं है। हर अच्छे व्यक्ति तक, समाज के, देश के, प्रदेश के हर अच्छे व्यक्ति तक हमारी भावनाएं हैं, उनको जोड़ने की हमारी भावना है, उनको साथ लेने की हमारी भावना है। हमारा कोई ईगो हमारी कोई नहीं है, कोई अहंकार नहीं है। हम चाहते हैं कि देश का भला हो, देश के लोगों का भला हो, गरीब दबे कुचले जो लोग हैं उनको उनका हक मिले, ईमानदारी से वो आगे बढ़े, देश तरक्की करे। और वाकई में जब देश तरक्की करेगा तो हम सब तरक्की करेंगे। तो हमारी कोई ऐसी कोई सीमा नहीं है, आपको शायद गलतफहमी है। हम जो काम कर रहे हैं वो पूरे बहुजन समाज के लिए कर रहे हैं। अब बहुजन का मतलब ये नहीं है कि आप ये समझो कि सभी के लिए, मैं सर्वजन की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बहुजन की बात कर रहा हूं। हम बहुजन के लिए बात करते हैं। मैं भगवान बुद्ध की बात को मानता हूं जिन्होंने कहा था बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। सो बहुजन की बात कर रहे हैं हम लोग, और बहुजन में बहुत बड़ी संख्या इस देश की, कम से कम 110 करोड़ की आबादी बहुजन में आती है। तो क्या 110 करोड़ लोगों के लिए काम करने की जो बात आप कह रहे हैं वो चंद लोगों तक सीमित है? विकास यादव जी आप समझ रहे हैं चंद लोगों तक सीमित है? ऐसा नहीं है साथियों, वो बहुत बड़ी संख्या और हमें उनके लिए काम करना है। और उन्हीं के लिए काम करने के लिए हमने पार्टी बनाई है, हमने संगठन बनाया है, हम लगातार उनके लिए काम कर रहे हैं जिनका हक मारा जाता रहा है, हमें उनके लिए काम करना है। साथियों साथियों हम कहने को कुछ भी कह लें, हमारे पास पैसा हो सकता है, घर हो सकता है, बंगला हो सकता है, गाड़ी हो सकती है, लेकिन अगर समाज हमारा दबा कुचला है, पिछड़ा है, हम कुछ भी नहीं है। मैं समझता हूं हर इंसान की तरक्की तभी तरक्की होगी वो जब न केवल खुद बढ़े बल्कि उसके साथ में पूरा समाज बढ़े, उसके साथी बढ़े, लोग बढ़े। ऐसा नहीं होता कि मैं अकेला बड़ा बन जाऊं और बाकी सारे के सारे सब मेरे पर निर्भर रहे, वो सब वहीं के वहीं दबे रहे, इससे कुछ नहीं होने वाला। जितनी मजबूत मैं हूं, जिस तरह से मेरे सारे साथी भी उसी तरह से मजबूत हो, मेरा समाज भी मजबूत हो, मेरा देश मजबूत हो, तभी मजबूती है, तभी इसका कोई आनंद है, अन्यथा तो कुछ नहीं होने वाला। साथियों, हम चाहे जो कहते रहें, चाहे जो करते रहें, उसका कोई मतलब नहीं है। इसलिए इन सारी चीजों को ध्यान में रखते हुए साथियों, मैं जो नाम रह गए हैं उन नामों को भी मैं लगातार जैसे ही मुझे याद आएंगे आगे भी मैं बताऊंगा, उन सबको कोशिश करेंगे कि सब तक ये मैसेज पहुंचे। मैं विजय मानकर साहब से, सुरेश माने साहब से, सलमान सुलेमान साहब से, उनकी पूरी टीम से, उनके साथ में जो लोग जुड़े हैं उनसे, हमारे बिहार के साथी हैं जो उनसे, उन सभी से, और इसके साथ साथ आ, मैं माननीय बहन जी से, चंद्रशेखर से, akhilesh yadav जी से और जितने भी हमारे साथी हैं उन सभी से मेरा निवेदन है, चाहे वो जिग्नेश मेवानी हो, चाहे और साथी हो, बहुतों के नाम याद नहीं आ रहे पर आपको भी नाम आता आते हैं। आपके ये ये ओपन इनविटेशन है, सबको आना है, कहीं किसी के लिए कोई बंदिश नहीं है। बंदिश सिर्फ उनके लिए है जो अंबेडकर विचारधारा को नहीं मानते हैं। जो अंबेडकर विचारधारा को मानते हैं, परम पूज्य बोधिसत्व बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की विचारधारा को मानते हैं, उनके सपनों का भारत बनाने के लिए प्रयासरत हैं, ये निमंत्रण उन्हीं के लिए है। उनके अलावा जो बाकी लोग हैं उनके लिए इसका कोई मतलब नहीं है। तो साथियों, यही मेरी बात है, मैंने जो आपको बता दिया। इसके बीच में कैसे कैसे चर्चा के विषय रहेंगे, हम इसको भी आपसे भी मैं निवेदन करूंगा, आप भी लोग इस चीज को आप भी करें कि क्या उसमें चर्चा के बिंदु होने चाहिए। आप भी जो लोग हैं उन लोगों तक संदेश पहुंचाएं। इस वीडियो को जितने भी ज्यादा से ज्यादा हो सकते हैं लाइक करें और शेयर करें, ग्रुप में शेयर करें, ताकि अधिक से अधिक लोगों तक ये बात पहुंचे साथियों। और क्या विषय हो सकते हैं आप भी सोचें, हम भी सोचेंगे। और मैं ये चाहूंगा कि 7 जून का अगर हम रखते हैं तो हर सूरत में हमारे पास में 20 मई तक साथियों के, 20 मई तक सभी साथियों के जो इस हमारे उस प्रोग्राम में आना चाहते हैं, अगर उन साथियों का हमारे पास कंफर्मेशन लेटर आ जाए तो हमें व्यवस्था करने में आसानी रहेगी साथियों। यही मेरा आपसे निवेदन है। लेकिन ध्यान रहे साथियों, केवल काम की बात होंगी, बेकार की बात नहीं होंगी। ये नहीं है वहां फालतू की चर्चा नहीं होनी है, हमें एक नतीजे पर पहुंचना है। एक ही दिन का प्रोग्राम रखेंगे और नतीजे पर पहुंचकर हमें उसको अमली जामा पहनाना है, ताकि समाज के लिए हम कर सकें जो चाहते हैं, बेहतर चाहते हैं वही कर सकें।
आज फिर से मैं एक बार मेरे जितने भी साथी हैं जो आज रमजान का जो मुबारक महीना शुरू हुआ है, मेरे मुस्लिम समाज के जितने मेरे भाई हैं, मेरे दोस्त हैं, मेरे जानने वाले हैं, पहचानने वाले हैं, दुनिया भर में जहां भी हैं, उन सभी को मैं आज रमजान के मुबारक मौके की फिर से मुबारकबाद देता हूं, दिली मुबारकबाद देता हूं और आप सबका आह्वान करता हूं कि इस बात को समझेंगे और आने वाले समय में इस चीज को मजबूत बनाएंगे, अपने गिले शिकवे छोड़कर हम इकट्ठे होंगे। जय भीम, नमो बुद्धाय, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार, गुड आफ्टरनून।
अगर आपको ये खबर अच्छी लगी तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।